हम लाते हैं टॉप न्यूज़, आपके फेवरेट टॉक शोज और अनलिमिटेड एंटरटेनमेंट सिर्फ यूट्यूब पर। अगर आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो अभी सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन को क्लिक करके हमारी लेटेस्ट वीडियोस के बारे में अपडेट जानें। सब्सक्राइब कीजिए और हम आपको लिए चलेंगे आपकी फेवरेट वीडियो की तरफ।
We make massive payments every year to Pakistan. They have to help.
We have done enough and we cannot do any more for anyone.
American दोस्ती निभाना तो दूर की बात है, दोस्ती निभाते हुए वो इद्दत के दिन भी पूरे नहीं करते। तुम जैसे दस trump भी इकट्ठे हो जाएं, पाकिस्तान का बाल बेका नहीं हो सकता।
अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप स्पेशल प्रोग्राम देख रहे हैं आज टेलीविज़न पर और हम आज बात करेंगे जो कि आज की जानी चाहिए। जी हाँ, thank you very much US President Mister Donald Trump, आपने आज बिल आखिर तकरार शुरू कर ही दी। ये अजीब बेवकूफ़ी है कि आप पैसे देते रहे और हम खून बहाते रहे। पता नहीं बेवकूफ़ कौन था और अक्लमंद कौन था। आप डॉलर्स की बारिश अफ़गानिस्तान में करते रहे, पाकिस्तानियों का खून हमारी गलियों में बहता रहा। आप बेवकूफ़ थे, आप जब भी चढ़ दौड़ते थे बग़ैर वीज़ा के आप पाकिस्तान आ जाते थे और हम इतने अक्लमंद थे कि रेमंड डेविस जैसे लोगों को हम खुद मैकेनिज़्म बनाकर वापस भेजते थे। आप बहुत बेवकूफ़ थे कि हम आपकी जंग लड़ते रहे, हमारी माओं की गोद उजड़ती रही, हमारी नौजवान औरतें बेवा होती रहीं, हमारे बच्चे मारे जाते रहे, हमारे जवान शहीद होते रहे। फिर भी आप बेवकूफ़ थे और हम अक्लमंद थे। बहुत अच्छा किया डोनाल्ड trump, आज आपने एक मौका दिया कि हमारी कौम अपनी आंखें खोल ले और हम कह सकें कि नो मोर। आज देखते हैं कि नो मोर आपका चलता है या do more आपका चलता है। पाकिस्तान की कौम तैयार है। नाज़रीन, यही मेरा आज का मौजू है। मेहमानों का मैं तारुफ़ करा देता हूँ। मेरे साथ इस्लामाबाद स्टूडियो में मौजूद हैं डॉक्टर मारिया सुल्तान साहिबा, South Asian Strategic Stability University की सरबराह हैं। बहुत शुक्रिया आपने वक्त दिया। मेरे दूसरे मेहमान हैं जनाब रऊफ़ हसन साहब, रीजनल पीस इंस्टीट्यूट के सरबराह हैं। बहुत शुक्रिया रऊफ़ साहब, आपने वक्त दिया। और नाज़रीन, ख़ुसूसी तौर पर मैंने रिक्वेस्ट की air vice marshal Faiz Amir retired साहब को, एयर यूनिवर्सिटी के वाइस चांसलर हैं। बहुत शुक्रिया आपने वक्त दिया। और मुझे ज्वाइन कर रहे हैं अवैस तौहीद साहब, ख़ुद भी होस्ट हैं कैपिटल टीवी पर और तजज़िया निगार भी हैं। बहुत शुक्रिया अवैस तौहीद साहब, आपने वक्त दिया। डॉक्टर साहिबा, बेवकूफ़ाना तौर पर वो 33 बिलियन डॉलर, तैंतीस अरब रुपए पाकिस्तान को वो देते रहे और उन्हें झूठ और फरेब के अलावा कुछ नहीं मिला। ये trump आज कह रहे हैं।
मेरे ख्याल से जी अमेरिकन सदर जो हैं अभी तक इससे पहले जितनी भी अमेरिकन हुकूमतें गई हैं उनसे सबसे ज़्यादा ज़हीन हैं।
क्योंकि वो समझते हैं कि दर हकीकत क्या हुआ और बाकी इससे पहले जितनी भी एडमिनिस्ट्रेशंस गुजरी हैं वो शायद नहीं जानती थी कि हकायक क्या हैं। दूसरी बात यह है कि जो 33 बिलियन डॉलर की जो बात वो कर रहे हैं, इसमें भी जो अफसोसनाक बात यह है कि अगर आप हुकूमत पाकिस्तान की तरफ से देखें, जो इनवॉइस दी गई जो 2014-2015 तक थी, उसमें तकरीबन ग्यारह इशारिया सात बिलियन डॉलर आपने मांगे।
यानी 2015 तक हमने ग्यारह इशारिया सात अरब डॉलर मांगे जो हुकूमत पाकिस्तान बिल भेजती रही वहाँ कोalition सपोर्ट फंड के,
हमने यानी जो मुख्त जी बिल भेजती रही, जिसमें सपोर्ट फंड भी, भी नहीं, सिर्फ कोalition सपोर्ट फंड नहीं है, इसमें फॉरेन मिलिट्री फाइनेंसिंग है, इसमें वो तमाम जो है मुख्तलिफ प्रोजेक्ट्स थे जो अमेरिका के साथ और अमेरिका की मुआवनत के साथ आप करते रहे। उसमें से नौ इशारिया
यानी यानी क्लैरिफाई मैं कर दूं अपने नाज़रीन के लिए कि टोटल अभी तक 2015 तक ग्यारह इशारिया सात अरब डॉलर थे, जो आज trump तैंतीस अरब डॉलर कह रहा है।
जो देखें तैंतीस अरब डॉलर ना सिर्फ वो कह रहे हैं, लेकिन अभी तक जो सवाल उनको पूछना पूछना चाहिए कि ये पाकिस्तान के नाम पे ये पैसे इन्होंने किसको दिए? क्या ये अमेरिकन सफ़ीर को दिए गए? क्या ये कैरी लूगर बर्मन एक्ट के तहत उन लोगों को दिए गए जिन्होंने एक लाख डॉलर से ज़्यादा पैसे लिए और अमेरिकन मफादात की तरजीहात की बुनियाद के ऊपर पाकिस्तान में काम किया और फिर इनके नाम खुफिया रखे गए?
इस 11 बिलियन डॉलर में आप कैरी लूगर बिल का भी चार पाँच अरब डॉलर शामिल कर रही हैं,
नहीं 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 के एल बी के पैसे जो हैं इसके अंदर वो हैं जो हुकूमत पाकिस्तान को दिए गए। इसके अलावा के एल बी में एक शर्त लगाई गई थी जिसमें ये कहा गया था कि अमेरिका क्योंकि पाकिस्तान के अदारों, पाकिस्तान की हुकूमत पे एतमाद नहीं रखता, तो वो अमेरिकन सफ़ीर के ज़रिए और special envoy to Afghanistan and Pakistan के ज़रिए ये पैसे ख़ुद देगा।
वो खुद ही प्रोजेक्ट
तो ये जो बाकी पैसे हैं जो ग्यारह इशारिया सात बिलियन में से सिर्फ नौ इशारिया सात बिलियन डॉलर उन्होंने जिस पे इत्तफाक किया कि आपके जायज़ जो है अमेरिका से इनवॉइसेस हैं और बाकी के ऊपर बाकी के ऊपर बातचीत चल रही है। तो उसके मुताबिक तो इस वक्त अमेरिका को हिसाब देना चाहिए पाकिस्तान को कि जो पाकिस्तान के ऊपर ये जो बाकी पैसे खर्च किए हैं ये किसके नाम पे खर्च किए गए, ये कौन लोग हैं?
इधर ही रुकिए, इधर ही बहुत बड़ा सवाल आपने रेज किया। रऊफ हसन साहब, आप तो ट्रैक टू टॉक्स भी करते हैं, ट्रैक टू डिप्लोमेसी करते हैं, अभी भी आपका एक राउंड हुआ था। जो प्रेसिडेंट trump कह रहा है आज उसने हो सकता है, पुरानी एडमिनिस्ट्रेशन भी do more do more कहती रही है, तो क्या across the board United States में यही फीलिंग है जिसकी रिफ्लेक्शन आज उनके मुंतखब सदर कर रहे हैं, या अदरवाइज लोग और ख्यालात भी रखते हैं?
Thank you Shaukat साहब। देखिए, ये कहना कि जी ये प्रेसिडेंट trump जो है वो पिछले प्रेसिडेंट से मुख्तलिफ तरीके से बिहेव कर रहा है, वो मेरा ख्याल है कि सारी हकीकत नहीं है। ओबामा के आप आखिरी चार साल देख लीजिए, वो भी बिल्कुल virtually other than the fact other than other हाँ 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 other than the fact you know कि ये ज़ुबान जो है ये डिप्लोमेटिक नहीं है, अदर जिस तरीके से बयान किया गया है वो डिप्लोमेटिक नहीं है, और मेरा ख्याल है कि सदर अमरीका को इस किस्म इस इस किस्म की इस तरीके से इस किस्म की ज़ुबान इस्तेमाल करके जारी नहीं करना चाहिए था।
even secretary Clinton यहाँ do more कह के गई यहाँ पर।
That is condemnable, that is beside the point. लेकिन हकीकत यह है कि ये उन पॉलिसीज़ का शाखसाना है जो कि पिछले 40, 35, 40 सालों में हमने फॉलो की हैं और आज हम उस जिस नहज के ऊपर पहुँचे हैं ये उसी की वजह से हमारे साथ हो रहा है। जब हम लोग बार बार बात करते हैं कि ये जी अमेरिका की लड़ाई है, अमेरिका की लड़ाई है मेरे भाई, तो हमारे ऊपर क्या सेवेंटी शुरू में तलवार लटकी हुई थी कि जी हमने छलांग मारी थी और हम उनकी गोद में जाके बैठ गए थे, हमने उनकी लड़ाई को अपनी लड़ाई बना के हमने लड़ना शुरू कर दिया था। तो ये हकीकत जो है, हम एक तरह की और एक तर्ज की हकीकत बयान करके अपने आप अपना दामन छुड़ा नहीं सकते हैं। हमने बहुत गलतियाँ की हैं, चलें गलतियाँ हो गई, लेकिन जो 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 सब बिल्कुल गलती थी, बिल्कुल गलती थी, उनके साथ मिलना गलती थी, जिहाद पर प्रोजेक्ट शुरू करना गलती थी, अफगानिस्तान में जाना गलती थी, बिल्कुल गलती थी।
नहीं, उनके साथ मिलना गलती थी, क्या गलती थी? एटीज़ में भी, एटीज़ में भी
हम एक छोटे मुल्क होने के नाते हम ये काम कर नहीं सकते थे। और जिस दिन से हम अफगानिस्तान में गए हैं, हमने वो जिहाद का जो है वो जो तौक अपने गले में पहना है, हम आज़ाद नहीं हो सके हैं उनसे, और हमारे प्रॉब्लम्स बढ़ते गए हैं। और जब तक हम इनवर्ड्स हम नहीं देखेंगे, जब तक हम अपनी पॉलिसीज़ को रेडिकली रिव्यू नहीं करेंगे, मैं उनको जस्टिफाई नहीं कर रहा trump को, दो मिनट दे दीजिएगा, मैं प्रेसिडेंट trump की ना ज़ुबान को जस्टिफाई कर रहा हूँ, ना मैं उनके कंटेंट को जस्टिफाई कर रहा हूँ टोटली, लेकिन उसमें कुछ ना कुछ हकीकत ज़रूर शामिल है। और ये आज trump बोला है, कल कोई और बोलेगा, ओबामा बोलता रहा है, हिलरी बोलती रही है, पहले प्रेसिडेंट्स बोलते रहे। और आपके सवाल के जवाब में, हाँ जी, और आप उधर बगराम में बोल, बगराम में खड़े होके, अभी वाइस प्रेसिडेंट पेंस बोल के गया, सारा कुछ करके गए।
बुश ने यहाँ खड़े होकर, बुश ने यहाँ खड़े होकर बोला था, इधर ही, इधर ही वो पेंस आए थे उधर, वो एग्जैक्टली
देखिए, हम क्यों मौका देते हैं लोगों को इस किस्म की गुफ्तगू करने के लिए? ये मौका हमने प्रोवाइड किया है, हमें नहीं चाहिए था कि हम ये सारे काम करते।
गलतियां अपनी इधर इधर ही रऊफ साहब इधर ही बड़ा इंपॉर्टेंट, इन्होंने भी पॉइंट सवाल उठाया, आपने भी सवाल उठाया।
नहीं, गलती
एवीएम साहब, आपका तो सब्जेक्ट यही है, हम तो इधर बेसिस दिए उनको, उनके एयर सॉर्टीज यहाँ से होते रहे, बी फिफ्टी टू बम्बर तो ऊपर से जाता था, बट शहबाज एयर बेस पे या बलूचिस्तान वाले एयर बेसिस थे तो जाते थे।
सब कुछ, कोई ड्रोन उड़ता था, वो अटैक करता था, हम प्रोटेस्ट करते थे।
क्या हम बेवकूफ़ बनाते रहे अमेरिका को?
नहीं, आ, ऐसी कोई बात नहीं। आ, वो जंग जो हम 78 से लड़ रहे थे, आ, जो कि उस वक्त हमें यकीन दिलाया गया कि ये वार्म वाटर से के, के लिए जंग है, वो जो उस, उस ज़माने से शुरू हुई, वो उसकी एक लेगेसी चलती आ रही है और वो लेगेसी कंटिन्यू कर रही है, उसकी उसकी continuation है।
उसी की कंटिन्यूएशन है ये, वन और the other way.
American history भूल जाते हैं, उनके ख्याल में हिस्ट्री आजकल 2001 से शुरू हो रही है, नाइन इलेवन से शुरू हो रही है, जबकि हिस्ट्री बहुत पुरानी है और वो डेफिनेटली 2001 से शुरू नहीं हो रही। जहाँ तक ये प्रेसिडेंट trump की जो धमकी का ताल्लुक है, इसको पस मंज़र में देखना चाहिए। तीस चालीस सालों में हमारे नेशनल इंटरेस्ट भी बदलते रहे हैं, अमेरिकन नेशनल इंटरेस्ट भी बदलते रहे हैं और बदल रहे हैं। इस वक्त उनकी जो धमकी है वो किस तनाजुर में है, देखिए मेरे ख़्याल में अमेरिकन्स ने एक डिटर्मिनेशन कर ली है कि अफ़गानिस्तान उनके हाथ से निकल चुका है।
ये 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 डिटर्मिनेशन हो चुकी है।
मालूम हो गया उनको, अंदर से उनको मालूम हो गया।
इसलिए उनके यहाँ सिर्फ तेरह हज़ार फोर्स जो है वो वहाँ पे अपनी एक स्टेशन मेंटेन करने के लिए उन्होंने रखा हुआ है वहाँ पर। They have determined that they can't win, they can't, वो जो है पूरे अफगानिस्तान फिर से अपनी हुकूमत कायम नहीं कर सकते। ये डिटर्मिनेशन वहाँ हो चुकी है। तो अब जो मसला है वो क्या है? मेरे ख्याल में इस वक्त दो चीज़ें बड़ी इम्पॉर्टेंट हैं इस तमाम रीजनल सिनेरियो में। एक तो ये है कि मेरे ख्याल में इराक़, लीबिया, सीरिया, उसके बाद अब ईरान की बारी है और पाकिस्तान को प्रेशराइज़ किया जा रहा है कि वो ईरान को अकेला छोड़ दे या ईरान की मदद ना करे जब उस पर अटैक किया जाए। मेरे ख्याल में इस वक्त तमाम जो प्रेशर है वो पाकिस्तान पे अफ़गानिस्तान की वजह से नहीं है, क्योंकि अफ़गानिस्तान की जंग वो वो ख़त्म कर चुके हुए हैं, वो वो मिशन कंप्लीट करके वहाँ से निकल चुके हैं। तो दूसरा जो है इस वक्त मजबूर किया जा रहा है कि पाकिस्तान चीन या यूएस से एक एक दोस्त को चूज़ करे। ये दो बहुत बड़े मुहर्रकात हैं इस वक्त हमारे रीजनल पॉलिटिक्स में और इन दोनों की बिना पर पाकिस्तान को प्रेशराइज़ किया जा रहा है। जो प्रेसिडेंट trump की जो ट्वीट है वो उसको देखें कि उससे पहले माइक पेंस ने क्या कहा, उससे पहले जेम्स मैटिस ने क्या कहा, उससे पहले केली ने क्या कहा, उससे पॉम्पियो ने क्या कहा, ये सब एक सिलसिला आया जा रहा है।
इसी इसी नुक्ते पे रहेगा। वैसे तौहीद साहब, एयर मार्शल साहब सही कह रहे हैं कि एक एक कंटिन्यूटी बनती है, फिर यहाँ पर अचानक trump की ट्वीट नहीं आई, आपके सामने जेम्स मैटिस आए थे, टिलरसन आए थे, उसके से पहले एलिस वेल्स आई थी, एक कंटिन्यूटी में ये सारा काम चलता रहा और आज कल्मिनेट हुआ जब प्रेसिडेंट trump ने कहा कि नो मोर। इससे आगे क्या आपको नजर आता है? अब अब तो फिक्र वाली बात होनी चाहिए।
देखिए पराचा साहब, मेरे ख्याल में ये इस तरह नहीं trump को या trump के बयानात को लेना चाहिए कि ये एक मुतनाज़ शख्स है और वो ट्वीट पे जो है पूरी दुनिया को हिलाता है और फिर सोशल मीडिया पे उसका चर्चा होता है और उसका मजाक उड़ता है। ये बहुत सीरियस, संजीदा और ग्रेव कॉन्सिक्वेंसेस हैं इस स्टेटमेंट के।
बिल्कुल।
और जो भी trump बयानात दे रहे हैं वो उनकी इलेक्शन कैंपेन का हिस्सा रहे हैं, चाहे वो यरूशलेम को इसराइल का दारुल खिलाफा डिक्लेयर करना या फिर सऊदी अरब के साथ डिफेंस बजट करके सऊदी अरब को इसराइल के साथ अलाइन करना।
बिल्कुल।
मैं समझता हूं कि इस वक्त पाकिस्तान के जो बारे में बयान दिया है ये एक तसलसल में तो देखना चाहिए, लेकिन इसको अलहदगी में भी देखना चाहिए। ये तो एक धमकी आमेज मिसाइल पाकिस्तान पे मारा है, पाकिस्तान की रियासत पर, हमारी धरती पर। अब मुझे ये बताएं कि ये हमने इन्हें धोखा दिया है या इन्होंने हमें धोखा दिया है। रऊफ हसन साहब जो बात कर रहे हैं वो हमारी इंटरनल डिबेट का मसला है और हम इसे नौ उम्री के ज़माने से हम चैलेंज करते रहे हैं रियासत की पॉलिसी या प्रो तालिबान पॉलिसीज को, लेकिन ये वक्त जो है ये वक्त दूसरी बहस का है। ये वक्त उस उसका है कि हमने अमेरिका से क्या हासिल किया। नाइन इलेवन के बाद जब प्रेसिडेंट मुशर्रफ का दौर जो था कॉमनवेल्थ का आप देखिए कि रुकनियत हमारी मुअत्तल कर दी गई थी, आ, हमारे ऊपर सैंक्शंस इम्पोज कर दी थी अमेरिका ने, लेकिन 9/11 हुआ, जब सात हुआ तो 10 साल तक उस फौजी आमिर का जो रूल था वो एक्सटेंड किया, हम पर मुसल्लत किया। ये अमेरिका जो है उसने 10 साल हमारी जमहूरियत को पीछे किया। ये अमेरिका का वतीरा रहा है, डिक्टेटर्स के रूल को ये एक्सटेंड करते रहे हैं। उस दौरान क्या सही रहा क्या गलत रहा उसका हिसाब ये देना। और जो हमारी इत्तलात है वो ये कि उन्नीस सौ सैंतालीस से अब तक चौवन अरब डॉलर मिले हैं और ये जो कोलिशन सपोर्ट सिस्टम है, जो एक रीइम्बर्स करना, यानी कि एक बुलेट भी फायर हुई वॉर ऑन टेरर के अंदर, उसकी आप रसीद देते हैं और उसके जवाब में मिलता है, तो मेरे ख्याल में सत्रह अठारह बिलियन डॉलर्स हैं। ये तैंतीस बिलियन डॉलर का मुझे नहीं पता कहाँ से हिसाब है। बात यह है, खुद मुख्तारी की बात है, सॉवरेंटी की बात है, रियासत की बात है, रियासत की रिट की बात है। ये हमारी सियासी लीडरशिप और अस्करी लीडरशिप को एक साथ बैठ के ये डिसाइड करना है कि आगे क्या है।
इधर ही रुकिए, इधर ही रुकिए।
साफ साफ बात करनी है, साफ साफ बात करनी है, सिर्फ एक।
मैं मैं बिल्कुल इस रद्द अमल के लिए जो पाकिस्तान का रद्द अमल क्या होना चाहिए मैं अगले सेगमेंट में बात करूंगा। मुझे नाजरीन ब्रेक का कहा जा रहा है, ब्रेक लेते हैं। ब्रेक के बाद जब वापस आए आते हैं, आज कुछ एस ई सी पी ने नोटिफिकेशन निकाला, कुछ ऐसी बातें भी हुई जिनका बराह रास्त ताल्लुक हाफिज़ सईद के हवाले से है, क्योंकि सेनेटर फरहतुल्लाह बाबर कह चुके हैं सेनेट में ऐवान के अंदर कमेटी के प्लेटफॉर्म पर कि अमेरिका को इस तरह का एक्शन भी कर सकता है। थोड़ा हम इस चीज़ को पाकिस्तान को बिफूल यानी उनको बेवकूफ़ बनाने का ताना दिया गया है। इनवर्ट पॉलिसीज़ की बात हो रही थी। आज ही आज ही एस ई सी पी ने, Security and Exchange Commission of Pakistan ने एक नोटिफिकेशन निकाला और उन्होंने कहा कि जी यूएन सिक्योरिटी काउंसिल ने जिन तंजीमों और एंटिटीज़ को एनलिस्ट किया है उनके कैश डोनेशन पे पाबंदी लगाई जाती है। मुतालबा बहुत हवालों से किया जाता रहा, आज क्या ज़रूरत पेश आई?
मेरे ख्याल से शौकत, दो चीज़ों को बहुत वाज़ेह तरीके से हमें कहना चाहिए। एक तो बात यह कि ये जो जो ट्वीट आई है ये अफ़गानिस्तान के पस मंज़र में आई है और इसमें जो बड़ी पॉलिसी है, जो अमेरिका की बड़ी पॉलिसी है इस वक्त, ना सिर्फ साउथ एशिया के लिहाज से, अफ़गानिस्तान के लिहाज से, लेकिन मशरिक़ वुस्ता के लिहाज से। इस वक्त सबसे बड़ा मसला ये है कि जहाँ अफ़गानिस्तान में तालिबान का असर रसूख बढ़ रहा है, उसके साथ साथ जो आइसिस का इन्फ्लुएंस है वो भी बढ़ रहा है, जिसके ऊपर अमेरिका खामोश है। जब आप अमेरिकन सफारतकारों से पूछते हैं कि इसकी क्या वजूहात है, उनके पैसे कहाँ से आ रहे हैं, तो उसके बारे में कोई बात नहीं की जाती।
वो प्रेसिडेंट करज़ई, साबिक सदर करज़ई बता रहे हैं ना किधर से आ रहे हैं पैसे।
और उसके देखिए, दूसरी तरफ ये भी अफ़गानिस्तान में आम तासुर पाया जाता है कि बहुत सारी जो जहाज़, बहुत सारे जो हेलीकॉप्टर्स हैं वो उनको जनूब से शुमाल में लेके जा रहे हैं। दूसरी मसला ये है कि उनके एक बुनियादी तब्दीली आई है। बुनियादी तब्दीली उनके यहाँ ये आई है कि जो दहशत गर्दी है वो मुस्लिम ममालिक में ख़त्म नहीं हो सकती, इसको इनवर्ड जो है तब्दील किया जाए शिया सुन्नी फसाद के तौर के ऊपर, और जिसके अंदर आइसिस और इसके साथ जो दूसरी तंजीमें जैसे सिपाही मोहम्मद जो इस वक्त सीरिया के अंदर लड़ रही हैं, वो चाहते हैं कि उसको उसके फैलाव में मदद मिले। पहली बात। दूसरी बात जो आपने बात की कि यूनाइटेड नेशन सिक्योरिटी काउंसिल की, यूनाइटेड नेशन सिक्योरिटी काउंसिल की बात एक तरफ है, जो उनकी टास्क फोर्स है उसकी जो लिस्ट है वो अभी तक अंडर डिबेट है। तो जब आप यूएन सिक्योरिटी काउंसिल की बात करते हैं तो ये देखना है कि यूनाइटेड नेशन सिक्योरिटी काउंसिल में वो अंडर चैप्टर सेवन है या चैप्टर सिक्स है या वो स्पेशल रेजोल्यूशन के तहत है। जो बात आप जिसकी तरफ कह रहे हैं कि शायद वो हाफिज़ सईद की तरफ जो है इशारा किया गया जी, अगर आप उसकी तरफ इशारा कर
सीधा सीधा उधर ही है, सीधा
वो तो नाम
रहे हैं,
सीधा उधर।
लिया उसे, हाफिज सईद का नाम लिया
लेकिन जो आप
<laughs>
एसईसीपी ने।
कह रहे हैं तो ज़ाहिर है इसके अंदर इस वक्त जो बात है वो आपकी जो फाइनेंशियल एंटी टेररिज्म लॉज हैं वो उसके तहत आप उसको रिस्पॉन्ड करें, क्योंकि इस वक्त जब अमेरिका ये बात आपको वाज़ेह तौर के ऊपर एक पॉलिसी नज़र आ रही है, ये कोई नई पॉलिसी नहीं है, 2009 से पॉलिसी है। फ़र्क सिर्फ इतना है कि अब वो अफ़गानिस्तान की जो जंग है, जो अफ़गानिस्तान के जो मुहर्रकात हैं उसके अंदर उनकी जो अफ़गानिस्तान की सरजमीन आइसिस भी इस्तेमाल कर रही है, जहां अफ़गानिस्तान की सरजमीन पाकिस्तान तहरीक तालिबान भी इस्तेमाल कर रही है, इस्लामिक मूवमेंट ऑफ उज़्बेकिस्तान भी इस्तेमाल कर रही है और मुख्तलिफ दहशतगर्द तंजीमें इस्तेमाल कर रही हैं, और उसके साथ साथ उनके पास कोई सियासी, अस्करी और माशी हल नहीं मौजूद अफ़गानिस्तान के लिए। तो आपको ये ये एक देखें
वो, वो, वो तो वो तो एक इम्प्रेशन पाकिस्तान के अंदर पाया जाने वाला दुरुस्त है कि अमेरिका जंग हार चुका है वहाँ, अमेरिका को यकीन है कि वो यकीन वो नहीं,
देखें देखें ये इम्प्रेशन ये हमारे शौक इम्प्रेशन सिर्फ पाकिस्तान का नहीं है। देखिए, आपने ज़मीनी हकायक के ऊपर पॉलिसीज़ तरतीब देनी होती है। इस वक्त जो अमेरिकन इस्टेब्लिशमेंट का मौक़िफ़ है, जिसमें हिंदुस्तान, अमेरिका और अफ़गानिस्तान के माबैन जो इत्तेहाद है और जो इल्हाक है और मुआवनत है दहशतगर्दी के लिहाज से on one page.
they are on one page, वो तीनों मुल्क एक पेज पे हैं
दूसरी तरफ दूसरी तरफ आपको एक बहुत बड़ी दहशतगर्दाना जो है बैनुल अक़वामी दहशतगर्दी की जो बेस है वो अफ़गानिस्तान में बनती हुई नज़र आ रही है, जिस पे अमेरिका खामोश है। जब आप do more की बात करें, हम भी और मशरिक़ वुस्ता भी,
और जिसका बराह रास्त हम शिकार होते हैं। इसी मैं मैं उस नुक्ते मैं रऊफ हसन साहब आपकी राय लूँगा। हाफिज सईद के हवाले से आपने कहा कि अगर फ़लस्तीन का सफ़ीर पाकिस्तान के अंदर उसके साथ खड़ा हो जाता है तो फ़लस्तीनी अथॉरिटी उसको वापस बुला लेते हैं। आज पाकिस्तान के अंदर नोटिफिकेशन जारी हुआ, सुना है कुछ और इकदामात भी होने, फाइनेंशियल एक्शन टास्क फोर्स की बात कर रही हैं, क्या हम ये दबाव में कर रहे हैं? फिर
देखिए, सिर्फ वो पैलेस्टीनियन एम्बेसडर को रिकॉल नहीं किया गया, बल्कि पैलेस्टाइन की स्टेट ने अपोलोजाइज किया इंडिया से इस इस फेल के।
उन्हीं के प्रेशर पे हुआ, सारा कुछ उन्हीं के प्रेशर पे हुआ।
देखिए वो प्रेशर। दूसरी बात है, ये जो है आपका हाफिज सईद का, ये कई सालों से वो हम हमने वो एक्शन नहीं लिया था जो कि आज अनाउंस हुआ है। तो मैं जब मैं अपना दिमाग इस्तेमाल करता हूँ तो मैं बिल्कुल यही कहूँगा कि शायद एक लेवल ऑफ प्रेशर है इस वक्त पाकिस्तान के ऊपर, जिसके बाद ये काम किया गया है। अगर ये काम करना होता तो आज से चार साल पहले क्यों नहीं किया, तीन साल पहले क्यों नहीं किया, पाँच साल पहले क्यों नहीं किया? और करना चाहिए था। I take a position on that, करना चाहिए था। वो ही रिप्रेजेंट्स ए टेररिस्ट ऑर्गेनाइजेशन जिसको यूनाइटेड नेशन ने एक टेररिस्ट ऑर्गेनाइजेशन डिक्लेयर किया हुआ है, तो हमने क्यों नहीं किया? सो लेवल एक एक सेकंड, एक सेकंड, जी, नहीं, बिल्कुल बिल्कुल किया, बिल्कुल किया हुआ है जी, बिल्कुल किया हुआ।
यूनाइटेड नेशंस ने नहीं किया हुआ। नहीं रऊफ, आप नहीं उस फैक्ट्स को तो ना आप नहीं नहीं सर, ये
Let me talk please, आप बाद में अपना राइट ऑफ रिस्पांस जो इस्तेमाल कर सकती हैं, but let me talk. I I I I speak on the basis of facts that I have with me.
नंबर एक। नंबर दो बात देखिए, जब आपके अंदर वीकनेस होती है ना, वो इंटरनल बात नहीं हम कर रहे। हम जो यहाँ इस मुल्क में जो काम करते हैं, जो हमारी पॉलिसीज़ हैं, वो सिर्फ हम नहीं देख रहे, हमारी जियोग्राफिकल बाउंड्री से बाहर भी लोग बैठे हुए वो भी देखते हैं कि हम क्या कर रहे हैं, हमारे अंदर क्या पैराडॉक्सेस हैं, क्या कॉन्ट्रडिक्शंस हैं। लाजमी बात है वो लोग एक्सप्लॉइट करेंगे, वो करेंगे, और हम ये नहीं एक्सपेक्ट कर सकते कि लोग उसको देखें ना, लोग उसके बारे में कुछ सुने ना, और लोग उसके ऊपर रिस्पॉन्स ना अपना दें।
करेंगे, इसी इसी नुक्ते पे रहेगा, इसी नुक्ते पे रहेगा। एवीएम साहब, यही चीज
और उससे आंखें चुराना जो है, मेरा ख्याल है कि हम अब आंखें नहीं चुरा सकते और हमें नहीं चुरानी चाहिए।
पॉलिसी तो बन रही है, इवॉल्व हो रही है। मैं आपकी ओपिनियन चाहूंगा। यहाँ पाकिस्तान के अंदर डिबेट है, मैं आता हूँ आपके साथ, डिबेट
उसके बाद
We defend the lives of Hafiz Saeed, that is our policy.
है। senator Farhatullah Babar साहब ने एक बात की, एक खतरे से आगाह किया और उस उनका वाज़े तौर पर था कि अमेरिका इस तरह के ठिकानों को हिट कर सकता है और अगर इन ट्वीट्स को, इन डिमांड्स को देखा जाए, वाकई ये भी एक खतरा है हमारे लिए।
देखिए, ये बात तो डेफिनेटली वाज़ेह है कि पाकिस्तान ने ये एक्शन जो लिया है, पाकिस्तान ने एक स्टेप आगे लिया है अमेरिकन जो उनके जो खदशात उनको दूर करने के लिए और और टेम्परेचर डाउन करने के लिए, ये वाकई वाज़ेह है।
सही कह रहे हैं, सही कह रहे हैं,
लेकिन मैं इनकार करता हूँ पाकिस्तान और यूएस के रिलेशनशिप को वन ऑन वन बेसिस पे देखने से, क्योंकि अगर पाकिस्तान इस वक्त कोई इकनॉमिक मार्केट नहीं है यूएस के लिए, पाकिस्तान इस वक्त अमेरिका की कोई मिलिट्री रिक्वायरमेंट नहीं है, नीड नहीं है, फिर क्या चीज़ है? देखिए, आप इस वक्त देखिए तो पाकिस्तान और जो रेलेवेंट बनता है अमेरिका को, वो मल्टीपोलैरिटी के कॉन्टेक्स्ट में बनता है और वो बेसिक कॉन्टेक्स्ट है।
अमेरिका दूर कर रहा है पाकिस्तान को या खींच रहा है?
मैं आपको मैं, मैं आपसे जी जी मैं मैं आपको मैं ये कह रहा हूँ मैं ये कह रहा हूँ कि आप जब आप मल्टीपोलैरिटी की बात करते हैं, फिफ्टी सिक्सटी सेवेंटीज़ की बात करते हैं, तो आप एक अमेरिकन कैंप में थे और रशियन कैंप सेपरेट था।
आपकी बात से तो मुझे अदरवाइज इंप्रेशन मिल रहा है।
अब जो आप आ गए हैं तो आप दूसरे कैंप में आप मुंसलिक हो गए हैं।
जाने की कोशिश कर रहे हैं अभी भी एससीओ एससीओ की हद तक
मेरी मेरी बात को नहीं नहीं एस सी ओ, बट आपके जो सी पैक की जो है बड़ी हद तक आपने वो लिंक कर लिया है अपने आप को दूसरे कैंप के साथ। ठीक है जी। अब आपके पास चॉइस क्या है? आपके पास अमेरिका को खुश करने की चॉइस ये है कि आप सी पैक से निकल जाएं, आप चाइना को आइसोलेट कर दें ताकि चाइना के पास जो तिजारत का रास्ता है, एक मिनट
यानी जिस चीज पे हमारे अंदर कंसेंसस है पाकिस्तान के अंदर,
के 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 जो जो चाइना है वो मजबूर हो जाए सिर्फ साउथ चाइना सी को इस्तेमाल करने और मलाका स्ट्रेट को इस्तेमाल करने के लिए।
इस इसी नुक्ते पे रहेगा।
और ये जो आप उसको दे रहे हैं, आपके पास आपके पास सिर्फ एक,
हम बैठ के अपनी पॉलिसी भी डिस्कस कर लेते हैं। जो वाइटल कंपोनेंट है, जो एक कौम को, एक मुल्क को अपने अंदर से शो करना चाहिए, वो है नेशनल यूनिटी। हम तो हर बात पे डिवाइडेड हैं। अमेरिका धमकियां दे रहा है, जैसे आपने खुद एलाबोरेट किया, जो उसने कहा trump ने किया, खुदा ना खास्ता trump कोई मिस एडवेंचर करता है, क्या हम इस काबिल हैं, हम मुत्तहिद हैं, हम रिस्पॉन्ड कर सकते हैं?
देखिए राजा साहब, मैं समझता हूँ कि ये जो धमकी आमेज बहुत ही संजीदा और ग्रेव कॉन्सिक्वेंसेस के साथ जो एक स्टेटमेंट है, और ये हम सिर्फ डोनाल्ड trump का स्टेटमेंट नहीं, अमेरिका का प्रेसिडेंट है जो न्यूक्लियर अटैक कर सकता है, he so such a powerful man in the world. तो हम ये अमेरिका का स्टेटमेंट ले रहे हैं और अमेरिका की तरफ से ये जो धमकी आमेज बयान आया है, मैं समझता हूँ कि उसके साथ खित्ते के अंदर रीअलाइनमेंट की तरफ मैं देख रहा हूँ। पाकिस्तान जो है वो ईरान के साथ, पाकिस्तान रशिया के साथ, पाकिस्तान चाइना के साथ अलायंस करके और फिर अफगानिस्तान के साथ एक ऐसा वर्किंग रिलेशनशिप रखे, बावजूद इसके कि जितना भी वहां पे अफगानिस्तान की सॉइल पे जितना भी मिसट्रस्ट है, ये जितना भी प्रोपेगेंडा है पाकिस्तान का, मैं समझता हूं कि पाकिस्तान को दो कदम आगे बढ़ के करना चाहिए ताकि न्यूट्रलाइज हो मामला। दूसरी बात ये कि आप ये देखिए कितनी
नहीं, जब जब उनकी पूरी पॉलिसी टेक ओवर कर चुका हो अमेरिका पहले से, इंडिया एनडीएस के साथ मिला हुआ हो, प्राइम मिनिस्टर nawaz sharif उस वक्त के प्राइम मिनिस्टर nawaz sharif गए थे, बारह मई था, जनरल राहिल शरीफ भी साथ थे। Minister prime minister nawaz sharif ने कहा था कि we condemn operation Azm of Taliban, क्या फर्क पड़ा था?
देखिए राजा साहब, मैं कह रहा हूँ डिस्पाइट ऑल that हमें ये पता है कि वहां की जो नेशनल यूनिटी जो हुकूमत है वो एक एक अजीब सी एक मजाक है, जहाँ पे नॉर्दर्न अलायंस और अशरफ गनी साहब को मिलाया हुआ है। आप देखिए कि अगर कहीं पे हमला होता है, तालिबान हमला करते हैं, तो गवर्नर अगर अपॉइंटी है अशरफ गनी का और फोर्सेज हैं नॉर्दर्न अलायंस की, तो वो खामोश बैठी रहती हैं और कुंदुज के ऊपर कब्जा होता है तालिबान का। ये अब छोड़ें, मैं जो एक बात ये कह रहा हूँ पराचा साहब के डिस्पाइट ऑल that ये हमें भी पता है कि पश्तून जो यहाँ से निकाले गए हैं, जो अफगान यहाँ से निकाले गए हैं, पश्तून एरियाज के अंदर भी रिजेंटमेंट है। इस वक्त जो फेंसिंग का हमारा प्लान है उससे भी रिजेंटमेंट है। बावजूद इसके मैं ये समझता हूं कि रीअलाइनमेंट की एक जरूरत है। दूसरा ये कि हमारी जो एक बड़ी फेल्यूर है पराचा साहब, वो ये कि सत्तर हजार जाने गिनवाने के बाद मईशत को सौ बिलियन डॉलर का धचका लगने के बावजूद हमारे फॉरेन पॉलिसी, डिप्लोमेट्स या हमारी रियासत, हमारी पीआर की इतनी नाकामी है कि हम ये बताने में नाकाम रहे हैं कि ये जंग जो है हमने लड़ी है, ये हमारी कुर्बानियां हैं। एक बात। दूसरी बात ये पराचा साहब के आने वाले दिनों के अंदर मैं समझता हूं कि अफगानिस्तान के अंदर जो गेम होगा उसके अंदर ईरान क्या पाकिस्तान के साथ होगा, पाकिस्तान को उसके लिए एक डिसीजन लेना है कि मशरिक़ वुस्ता, जो शिया मशरिक़ वुस्ता और सुन्नी मशरिक़ वुस्ता में तकसीम हो चुका है, उसके अंदर वो बैलेंसिंग एक्ट रखे, ना कि सऊदी अरब का हिस्सा ले या फिर वो बिल्कुल ईरान के साथ हो। इस वक्त जो trump गेम खेल,
इसी इसी नुक्ते पे रहिए, इसी नुक्ते पे रहिए, ये ये पॉलिसी इनिशिएटिव्स हैं, इसी नुक्ते पे रहिए। डॉक्टर साहिबा, वो कह रहे हैं कि पाकिस्तान अपने रीजन में, अपनी नेबरहुड में कम अज़ कम रीअलाइनमेंट पैदा करे। लेकिन जो आप आर्ग्यूमेंट दे रही थी, दुरुस्त आर्ग्यूमेंट है कि अफ़गानिस्तान, ईरान, अमेरिका, भारत ये तो पहले अलाइनमेंट कर चुके हैं, ग्वादर के मुकाबले में चाबहार फंक्शनल हो चुकी है। अब पाकिस्तान के लिए इस सूरत में ये लॉन्ग टर्म बेसिस पे प्रायोरिटी हो सकती है कि हम अपना शिफ्ट करें, रीअलाइनमेंट हो जाए, लेकिन एक थ्रेट है, इमिनेंट है, वो किसी भी वक्त कुछ भी कर सकता है। क्या हमारे पास ऑप्शन है? सिर्फ चाइना है?
देखिए शौकत, सबसे बड़ा मसला ये है कि पाकिस्तान में जब भी हम मारूजी हकाइक पर बात करते हैं तो हम एक तकलीदी स्टैंड लेते हैं। अगर अमेरिका आज किसी को दहशतगर्द कहता है तो हम उसको दहशतगर्द मानते हैं, आज कभी उसको लिबरेटर कहता है तो हम उसको लिबरेटर मानते हैं। हम अपने मफादात के तहत या अपने नुक़्ता नज़र या अपनी तरजीहात या तहफ़्फ़ुज़ात के मुताबिक पॉलिसी नहीं बनाते हैं।
यही तो इम्पोज्ड वॉर थी, यही इंपोर्टेड वॉर थी जिसका हम हिस्सा बने।
ये देखें, ये यही वजह है। सो पहले तालिबान दहशतगर्द थे, फिर उनके मुज़ाकराती जो है साथी बने अफ़गानिस्तान के अंदर। ये जो फ़र्क हैं ये आपको छोड़ने पड़ेंगे। दूसरा सबसे बड़ा मसला ये है कि अमेरिका के जो ताल्लुकात हैं इलाकाई सतह के ऊपर वो सिर्फ दहशतगर्दी के ज़ुमरे के अंदर हैं। बाकी जो इक़्तिसादी मामलात हैं, जो बाकी मामलात हैं, उसके लिए वो मुख्तलिफ चीज़ें कर रहे हैं। अगर हम सी पैक को आगे लेके चलते हैं और हम चाहते हैं कि किसी तरह इसके अंदर, तो इसमें आप जो चाबहार है उसको आप कह सकते हैं एज अ सिस्टर पोर्ट। आपको ओमान के साथ जो नई पोर्ट बन रही है उसको भी आपको कोशिश करनी चाहिए कि वो आपकी जो इकोनॉमिक एक्टिविटी है, जो इकोनॉमिक आर्क है, उसका उसको सप्लीमेंट करे, ना कि बतौर चैलेंज के तौर पे, क्योंकि ये आपके डिफरेंट सिस्टम्स हैं।
उसको सप्लीमेंट करे।
इसी तरह जो बात अवैस तौहीद साहब ने कही है, मैं इसकी बिल्कुल इसकी सपोर्ट करती हूँ, क्योंकि जब तक आप जो है इस्लामी ममालिक में इस बात को वाज़ेह नहीं करते कि शिया सुन्नी फसाद जो है, देखिए किसी ने तो करना है।
नहीं, यही तो जनरल बाजवा साहब गए थे ना ईरान, यही मैसेज, एग्जैक्टली यही मैसेज लेके गए थे,
देखिए देखिए ऐसे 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 देखिए मसला ये है कि ये तब तक वाज़ेह नहीं होएगा। हमने जो चीज़ अमेरिका से सत्तर साल में सीखी है वो ये है कि अमेरिका का दोस्त होना ज़्यादा महंगा है बनिस्बत अमेरिका का दुश्मन होना। जब आप अमेरिका के दोस्त होते हैं तो अमेरिका आपके अंदर इंतशार फैलाता है, आपके अंदर इस किस्म की बहुत सारी दो राय पैदा करता है जो इस वक्त ईरान को महसूस हो रही हैं। कुछ अरसे बाद हिंदुस्तान को भी ये महसूस होंगी। अफगानिस्तान के हालात तो दुनिया के सामने हैं। तो जब तक आपको ये बात उन तक ये नहीं पहुंचेगी, जब तक उनको ये फैसला नहीं होगा कि आपके बहरहाल जो मफादात हैं वो आपके इलाकाई ताकतों के साथ हैं, जब तक आप उनके साथ अपने रवाबत बेहतर नहीं करेंगे, एक तीसरी ताकत जो एक और ख़ित्ते में है, जिसके अहदाफ, जिसके जो ख़ारजा पॉलिसी की तरजीहात हैं वो बहुत मुख्तलिफ हैं इलाके की तरजीहात से, तब तक ये मुमकिन नहीं है कि ये ख़ित्ता जो है किसी सूरत आराम से बैठ सके।
आराम से बैठ सके।
ईरान को ये फैसला करना पड़ेगा, अफगानिस्तान को भी, और उसके बाद जाके आप किसी फैसले पे पहुंचेंगे।
हम भी तो 40 साल तक के बाद फैसला करने वाले हैं।
नहीं नहीं देखिए, जब तक ये दोस्ती नहीं करेंगे तब तक उनको ये बात नहीं पता चलेगी।
रऊफ हसन साहब, आप खुद बात कर, जी प्लीज।
मैं पराचा साहब इसमें दो जुमले ऐड करना चाह रहा हूं।
मैं ये सिर्फ ये कहना चाह रहा हूं कि देखिए, आने वाले दिनों के अंदर और अभी माजी करीब में भी हमने देखा कि जो सीरियन कॉन्फ्लिक्ट है उसने तो एक्लिप्स किया हुआ है सारे तनाज़ात को दुनिया के और इंक्लूडिंग अफगानिस्तान वाला, लेकिन उसके बावजूद हम देख रहे हैं कि जो वहां पे लड़ाई है, शिया सुन्नी लड़ाई है, हिजबुल्लाह रशिया ईरान की लड़ाई अगेंस्ट आईएसआईएस के जो है, वो उसकी झलक हम कुर्रम एजेंसी में भी देख रहे हैं, बदकिस्मती के साथ नंगरहार में भी देख रहे हैं।
वो तो खैर सारा आईएसआई का आईएसआईएस का स्ट्रक्चर ही इधर आ
ये एक बहुत बड़ा
पंद्रह
रहा है
तनाज़ा
हजार पंद्रह हजार
अफगानिस्तान में।
हमारे सामने खड़ा होने वाला है।
फाइटर्स एस्टिमेटेड हैं,
जी हाँ, वो तो नॉर्दर्न अफगानिस्तान भर दिया उन्होंने। और साबिक सदर करजई कह रहा है कि ये अमेरिकन उनको दे रहे हैं। इवन काबुलोफ की रशियन नुमाइंदा खसूसी ज़मीर काबुलोफ का एक दिन बयान था कि नामालूम हेलीकॉप्टर इनको शिफ्ट कर रहे हैं फलां जगह से फलां जगह तक। रऊफ हसन साहब, बात यह है, नैरेटिव की आप अभी बात कर रहे थे, एक ऐसे वक्त में इतना बड़ा चैलेंज पूरी कौम के लिए, ये सिर्फ पॉलिटिशियंस के लिए नहीं है, ये पार्लियामेंट के लिए नहीं है, ये अवाम के लिए नहीं है, ये सिर्फ पाकिस्तान फौज का चैलेंज नहीं है, तो पूरे मुल्क का चैलेंज है। तो हम इधर सऊदी अरब में कुछ मुज़ाकरात हो रहे हैं, कुछ मुज़ाकरात एहतसाब अदालतों में अंदर हमें सीन नज़र आते हैं, फिर उसके बाद अब आठ तारीख को मुल्क मुल्कगीर तहरीक का एक नई चीज़ सामने आ रही है। एक ऐसे वक्त में जब आपकी पूरी एग्जिस्टेंशियल थ्रेट हो आपको, हम अफोर्ड कर सकते हैं ये सारा कुछ? क्या यही रद्द अमल होना चाहिए?
काफ़ी देर से पाकिस्तान में कोई हुकूमत नहीं है और जो हुकूमत थी उसने फैज़ाबाद क्रॉसिंग के ऊपर जो किया है, जिस तरीके से उसने अपनी रिट और अथॉरिटी सीड की है, वो हमारे सामने, हम सबके सामने है। उसके बाद हमारी जो कहते हैं ना कि लोएस्ट एस्टीम के ऊपर हमारी स्टेट, हमारी रियासत जो है वो इस वक्त डिक्लाइन कर चुकी हुई है। This is very unfortunate, तकलीफ दह मकाम है। देखिए, आपका ये कहना है कि क्या हम इस पोजीशन में हैं इस वक्त, आइडियली स्पीकिंग तो हमें दो फ्रंट्स के ऊपर काम करना चाहिए। नंबर एक, internal cohesion, number two, proactive positive sustainable response, जो कि हम अमेरिका को दे सकते हैं। हम अमेरिका के साथ लड़ाई नहीं कर सकते हैं और हमें अमेरिका के साथ लड़ाई करने का सोचना भी नहीं चाहिए, हमें अमेरिका को डिसएंगेज करने का भी नहीं सोचना चाहिए। इस ताल्लुक, इस इस रिलेशनशिप में हमने सत्तर साल इन्वेस्ट किए।
कभी प्रेफरेंस नहीं पाकिस्तान की रही कि अमेरिका से जंग की जाए,
नहीं, मेरी वो देखिए ना, मसला ये है, मसला ये है कि आपने जो अपनी पॉलिसीज़ का, जो आपने कभी पॉलिसीज़ का आगाज़ किया था ना फोर्टीज़ में, वो फ्लॉड थी।
कोई प्लानिंग नहीं हुई कभी इधर
जो भी मुल्क होता है, पाकिस्तान जैसा मुल्क है, सबसे पहले उसको अपने रीजन में जो ममालिक हैं उनके साथ ताल्लुकात उस्तवार करने चाहिए। हमने नहीं किया, हमने अक्रॉस 15,000 किलोमीटर्स हैंडशेक किया, कम्युनिज्म के खिलाफ जो लड़ाई थी उसका हिस्सा बने। वो पाकिस्तान की पॉलिसीज़ का एक फंडामेंटल फ्लॉ है और आज हमें सत्तर साल लगने के, आज गुजरने के बाद भी हम उसको टोटली रेमेडी नहीं कर सके, रेक्टिफाई नहीं कर सके। अगर आप हिस्ट्री में जाना चाहते हैं तो बहुत लंबी बहस हो सकती है, लेकिन इस वक्त सिचुएशन ये है,
वो भी अमेरिका की वजह से थे ना।
अमेरिका की वजह से। वो भी बायलैटरल एग्रीमेंट थे, सीटो
इस वक्त सिचुएशन
आपके बाहर सीटो सेंटर
सर नहीं, वो
सेंटो सब कुछ
सारा कुछ अमेरिका की वजह से।
क्यों आपके ऊपर क्या तलवार थी कि आपने रशिया की जो इनविटेशन थी उसको आपने स्पर्न किया और आपने अमेरिका को जाकर आपने इंतजार करते रहे दो साल, जब इनविटेशन आई तो आप भागे गए
आज।
वो वही बात कर रही है कि उधर भी अमेरिकन फैक्टर था उस वक्त भी।
वहां। तो वो नहीं, अमेरिकन फैक्टर क्यों था वो हमारा, मतलब हम, मैं अमेरिका को ब्लेम नहीं करूंगा, वो पॉलिसीज हमने बनाई, हमने जाके हैंडशेक किया। अमेरिका का क्या प्रेशर था हमारे ऊपर? एक तरफ हम कम्युनिज्म के खिलाफ, देखिए let me finish this point, एक तरफ हम कम्युनिज्म के खिलाफ लड़ाई लड़ रहे थे by becoming members of SEATO and CENTO, दूसरी तरफ हम चीन के साथ बहुत अच्छा कर रहे थे, हम कर रहे, लेकिन इतना बड़ा पैराडॉक्स है हमारा कि आज तक हम उसको जो है वो हम उसको नहीं कर सकते।
डिबेट है पाकिस्तान में जी, इसी नुक्ते पर रहिए, मुझे अभी तक चल रहा है। एवीएम एयर मार्शल एवीएम साहब, बात एकेडमिक भी है और बात प्रैक्टिकल भी है, बात ऑपरेशनल भी है, बात फिर पीस की भी है। ये नो मोर और डू मोर, अभी इतना क्लीवेज आ गया है, इसको बैलेंस हम कैसे करें? हमने अपने आप को प्रोटेक्ट करना है, डू मोर अपनी जगह पे, वो जो मर्जी कहते रहें, अपनी हार का तौक हमारे गले में नहीं डाल सकते।
मैं
पाकिस्तान की कौम इसके लिए बिल्कुल तैयार नहीं है अभी।
हम जितना चीखते चिल्लाते रहें, होना वो है जो कि इस वक्त ज़ायनिज़्म चाह रहा है, वो होना है। सीरिया, लेबनान, इराक़ के बाद ईरान की बारी है और उसके बाद पाकिस्तान की बारी है। और अगली फ़ेज़ में आप देख रहे हैं कि पर्शियन अरब स्प्रिंग के बाद पर्शियन विंटर शुरू होने वाला है और उसमें आपके आपकी जो ट्वीट आई है प्रेसिडेंट trump की, नो मोर, उनके आखिरी अल्फाज है नो मोर, इसका मतलब ये है कि आपकी इकनॉमिक जो भी सपोर्ट थी, एड थी या जो भी थी, वो ख़त्म होने को आ रही है। That is the first step that they going to pressurize you with that. So that is the first step. उसके बाद नेक्स्ट स्टेप क्या होना है? अगर उन्होंने ईरान में ये जो पर्शियन विंटर शुरू होनी है और जो पर्शियन विंटर फिर पर्शियन स्प्रिंग बन जाएगी थोड़े अर्से के बाद, उसमें आप पर आपके बॉर्डर्स को इंगेज किया जाएगा, आपके बॉर्डर्स पे ड्रोन अटैक्स होंगे, आपके बॉर्डर्स पे ये जो हमले हैं बढ़ जाएंगे। Both sides of your borders will remain very busy. That is what, that is what they will, they will like to keep you busy there till the time next couple of years or year and a half Iran is sorted out. उसके बाद आपकी बारी आएगी। इस दौरान में अगर आपने कोई गलत स्टेप ले लिया तो ईरान के साथ आपको भी निपटा निपटा जाएगा। मेरी ये प्रेडिक्शन है, आप इसको देख लीजिएगा।
बहुत शुक्रिया।
जो जैसे जैसे चीज़ें आ रही हैं, ये चीज़ें इसी इस तरह बढ़ती रहेंगी।